लोगों को पता है काफ़ी दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था। और आज होता है स्टूडेंट हम लोग क्लास इलेवंथ का प्लांट किंगडम जो चैप्टर है उस प्लांट किंगडम का कुछ डीपीपी देखेंगे स्टूडेंट। डीपीपी क्या होता है, जैसे कि आपको पता होगा कि डेली प्रैक्टिस होता है, पेपर्स होता है। टोटल आज हम लोग जो होता है कि दस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एमसीक्यू बेस पे। अब देखिए स्टूडेंट क्या है कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको दिखाई दे रहा है जो स्क्रीन पर, इसको ध्यान से पढ़िए और इसका आंसर बताइए। देखिए क्या है क्वेश्चन कह रहा है स्टूडेंट, कह रहा है कि फर्स्ट क्लासिफिकेशन सिस्टम वेयर, यानी कि जो फर्स्ट क्लासिफिकेशन सिस्टम था उसे जो होता है कौन कि, किस तरह का फर्स्ट क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया गया था आपका, फाइलोजेनिक था कि नेचुरल था कि आर्टिफिशियल था कि बेंथम एंड हुकर ने जो क्लासिफिकेशन दिया था वह था। तो स्टूडेंट देखिए क्या है कि जो फर्स्ट क्लासिफिकेशन सिस्टम की हम लोग जो बात कर रहे हैं ये बेसिकली आर्टिफिशियल था आपका। ये क्या था आपका, आर्टिफिशियल था स्टूडेंट। तो इसके बेस पे अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, question number second student question को पढ़िए ध्यान से। कह रहा है कि which classification system separated closely related species, यानी कौन सा ऐसा स्टूडेंट होता है कि क्लासिफिकेशन सिस्टम है जो रिलेटेड स्पीसीज को भी जो होता है स्टूडेंट सेपरेट कर देता है। ठीक है, तो ये भी जो होता है स्टूडेंट क्या होगा आपका, आर्टिफिशियल ही होगा। आर्टिफिशियल में ये चीज आपको बताया गया है और ये आर्टिफिशियल का ही फीचर है स्टूडेंट। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का भी आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए स्टूडेंट, करा which of the following groups is green algae. आपको स्टूडेंट इसमें बताना क्या है कि आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से आपको बताना है कि कौन से जो होता है स्टूडेंट की ग्रीन एल्गी के एग्जाम्पल हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो इसका जरा देखिए और कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट करके मुझे बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है स्टूडेंट। देखिए क्वेश्चन नंबर जो आपका थर्ड है इसमें क्या दिया आपका, कह रहा है कि कारा है, लेमिनेरिया है, सारगासम है। ठीक, नेक्स्ट है आपका कारा, वालवाक्स, यूलोथ्रिक्स है, क्लोरेला है, प्रोफाइरा है, नेक्स्ट आपका पॉलीसाइफोनिया है एंड क्लेमाइडोमोनास है। पॉलीसाइफोनिया, एक्टोकार्पस और क्लेडोफोरा स्टूडेंट। तो अब आपको इसमें से बताना है कि ग्रीन एल्गी कौन से हैं और आपको एल्गी यानी पिगमेंट के बेस पे एल्गी का क्लासिफिकेशन भी पढ़ाया गया है। ठीक है, ग्रीन एल्गी की बात कर रहा है मतलब क्लोरोफाइसी की बात कर रहा है स्टूडेंट। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर जो थर्ड आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड। ठीक, कैसे देखिए आपका कारा है, वालवाक्स है, यूलोथ्रिक्स है, क्लोरेला है, ये सब क्या है स्टूडेंट, ग्रीन एल्गी है। ठीक है, क्या है ये सब, ग्रीन एल्गी है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर जो होता है फोर्थ पे देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कर रहा है student, major photosynthetic pigment in green algae are. आपको बताना है कि जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है ग्रीन एल्गी में वह मेजॉरिटी में क्या है, क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल बी है स्टूडेंट, कि क्लोरोफिल सी बी ए है, या फिर chlorophyll A B C D है। ठीक है स्टूडेंट, तो इसमें से आपको बताना है। तो मेजॉरिटी की अगर बात कर रहा है स्टूडेंट, तो जो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है यानी कि chlorophyll A and chlorophyll B, ये क्या होता है स्टूडेंट, मेजॉरिटी में पाया जाता है जो ग्रीन एल्गी होते हैं। ठीक है स्टूडेंट, चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। स्टूडेंट क्या टाइम ज़्यादा लास्ट नहीं करेंगे हम लोग, सीधे क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। देखिए, which of the following is the filamentous, आपको बताना इसमें से कौन फिलामेंटस एल्गी है स्टूडेंट। ठीक है, फिलामेंटस एल्गी कौन सा है ये बताना है। तो चलिए ऑप्शन जो होता है देखते हैं हम लोग, क्या क्या दिया, यूलोथ्रिक्स दिया है एंड स्पाइरोगायरा दिया हुआ है, वालवाक्स दिया है, क्लेमाइडोमोनास दिया है, ऑल ऑफ this दिया है स्टूडेंट। ठीक, तो इसमें से आपको बताना है कि फिलामेंटस एल्गी कौन से स्टूडेंट। तो देखिए स्पाइरोगायरा आपको बताया गया होगा कि स्पाइरोगायरा जो होता है स्टूडेंट ये फिलामेंटस है, तो यूलोथ्रिक्स भी आपका फिलामेंटस हो गया, यानी कि ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव का, ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है स्टूडेंट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो होता है हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टूडेंट, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की जो बात कर रहे हैं, कह रहा है केल्प्स बिलोंग टू, केल्प्स की बात कर रहा है, फोटोसिंथेटिक एरिया था स्टूडेंट। अब आपको बताना ये है कि ये जो होता है कि रेड एल्गी में पाया जाता है कि ब्राउन एल्गी में पाया जाता है, ग्रीन एल्गी में पाया जाता है कि नॉन ऑफ the above. यानी कि स्टूडेंट जो होता है कि केल्प्स, केल्प्स का फंक्शन आपको पता होना चाहिए कि ये फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है स्टूडेंट। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ब्राउन एल्गी, क्योंकि ब्राउन एल्गी में ही आपको देखने को यह मिलता है। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है which of the following pigments are found in the brown algae. यानी स्टूडेंट की जो ब्राउन एल्गी होते हैं, ठीक है, उन ब्राउन एल्गी में किस तरह का पिगमेंट्स आपको देखने को मिलता है, किस तरह का पिगमेंट पाया जाता है, आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर जो सेवन आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म जो होता है कि आपका फ्यूकोजैंथीन है, यही मेन पिगमेंट है जो ब्राउन एल्गी में पाया जा रहा है, फ्यूकोजैंथीन। ठीक है, और इसी फ्यूकोजैंथीन के कारण एल्गी का कलर क्या चल रहा है, ब्राउन दिख रहा है। ठीक है स्टूडेंट, इसमें कोई डाउट है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। देखिए किसी प्रकार का कोई दिक्कत है, आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन आता है, आप कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट करके तुरंत बताइए मुझे। ठीक है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर एट आइए। कर रहा है कि अगार अगार की बात कर रहा है, कमर्शियली जो होता है इसका यूज़ किया जाता है, आपको पता है, लैब में भी जो होता है, अगर आप प्रैक्टिकल करते होंगे तो लैब में भी जो होता है अगार मीडियम का हम लोग यूज़ करते हैं, कल्चर एक तरह का बैक्टीरिया को ग्रोथ कराने के लिए हम इसका यूज करते हैं।
तो कह रहा है कि जो कमर्शियली इसको एगार को लाया जाता है वो किससे ऑब्टेन होता है फ्रॉम, यानी किस एल्गी से आपको मिलता है। ठीक है स्टूडेंट, तो क्वेश्चन नंबर जो एट देख रहे हैं आप, इसका राइट आंसर हो जाएगा रेड एल्गी, यानी कि रेड एल्गी जो होता है इससे हम क्या करते हैं कि एगार मीडियम को प्रिपेयर करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर जो नाइन आप देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसमें आपको मैचिंग कराना है। करा कि match column first with match column second, select the correct option from the, नीचे आपका जो होता है चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से आपको सेलेक्ट करना है, लेकिन सबसे पहले आपको मैचिंग कराना पड़ेगा तभी आप इसका राइट आंसर बता पाएंगे। ठीक है, तो कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकेंड, कॉलम फर्स्ट में देखिए स्टूडेंट क्या है कि आपका फूड दिया हुआ है और आपको बताना है कि आप कौन से ऐसे एल्गी हैं जिनका हम फूड के पर्पज़ से यूज़ करते हैं। आपको एल्गी का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस मैं पढ़ाया हूँ, तो एल्गी के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस से भी आपको पता होना चाहिए कि कौन से ऐसे एल्गी होते हैं जिनका हम फूड के फॉर्म में यूज करते हैं स्टूडेंट। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या है जो फूड की बात कर रहे हैं हम लोग होता है स्टूडेंट, तो इसमें क्या है कि प्रोफाइरा और लेमिनेरिया, लेमिनेरिया आपको पता है कि साल्ट बनाने में यूज़ करते हैं हम लोग। ठीक है, तो प्रो, पोरफायरा प्लस लेमिनेरिया इनका हम यूज़ करते हैं। ठीक है, तो आपका फूड का इससे हो जाएगा। एगार मीडियम की बात कर रहे हैं तो एगार मीडियम की यानी कि एगार की बात कर रहे हैं स्टूडेंट, ये किससे आपको ऑब्टेन हो रहा था, जरा देखिए ध्यान से, किससे मिल रहा था आपको ये, ये आपको किससे मिलेगा, ये आपको मिलेगा जेलिडियम से प्लस आपका हाइग्लेसिलेरिया से। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद एल्जीन की बात करते हैं हम लोग, ऑप्शन नंबर आपका सी, ये आपका ब्राउन एल्गी हो गया, इससे मिल जाएगा। उसके बाद आपका बचा क्या, कैरागिन बचा हुआ है, और ये कैरागिन जो आप देख रहे हैं स्टूडेंट, ये रेड एल्गी हो गया, यानी कि इसके बेस पे अगर आप देखेंगे तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा स्टूडेंट। ठीक है स्टूडेंट, तो आज होता है स्टूडेंट हम लोग होता है कि डीपीपी के फॉर्म में मैं आपको नाइन क्वेश्चन दिया स्टूडेंट एमसीक्यू के वेब में, और ये नाइन क्वेश्चंस आपको पता होना चाहिए कि नाइन क्वेश्चंस क्या है स्टूडेंट। ठीक है स्टूडेंट, इट्स ओके। अगर किसी प्रकार का कोई भी डाउट और आपके माइंड में किसी तरह का क्वेश्चन आता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट करके मुझे बताइए। It's okay, thank you so much student.